Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए राज्यपाल से संबंधित 25 अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि आपके अपकमिंग सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए आप इस वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक जरूर देखें। और यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोस को नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और दोस्तों, मैं आपके लिए जितने भी क्वेश्चन लेकर आया हूँ ये पिछले परीक्षाओं में कई बार पूछे गए, बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखें। टोटल 25 क्वेश्चन है, आप हमारे साथ इसमें प्रैक्टिस सेट यानी मॉक टेस्ट तरह सॉल्व कर सकते हैं और लास्ट में अपना स्कोर भी आप सबमिट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? दोस्तों आपको बताना है कि जो राज्यपाल की कार्यपालिका शक्ति है वो किसमें निहित होती है, तो होती है राज्यपाल में। ठीक है दोस्तों, आपको बता दें कि राज्य की जो कार्यपालिका है ये इसका प्रमुख होता है राज्यपाल, गवर्नर होता है, और वो प्रत्यक्ष रूप से अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से इसका उपयोग ये करता है। और दोस्तों, संविधान के भाग छः में राज्य शासन के लिए प्रावधान किया गया है। और आपको बता दें कि जो प्रावधान है जम्मू कश्मीर को छोड़कर सभी राज्यों के लिए लागू होता है। ठीक है, तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा, राज्यपाल की जो राज्य की कार्यपालिका शक्ति उसमें नहीं होती, राज्यपाल में, गवर्नर में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष कौन होता है? दोस्तों राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष होता है ये भी गवर्नर, राज्यपाल। ठीक है, राज्यपाल होता है। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष कौन होता है दोस्तों? राज्यपाल होता है, ऑप्शन बी। भारतीय राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन डी, राष्ट्रपति। ठीक है, राज्यपाल, भारतीय राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, प्रेसिडेंट। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। राष्ट्र, राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति की नियुक्ति पाँच वर्षों की अवधि के लिए की जाती है, परंतु दोस्तों यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, राज्यपाल अपना त्याग पत्र किसे देता है? राज्यपाल जो अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो ये देता है दोस्तों राष्ट्रपति को ही देता है। ठीक है, राज्यपाल जो अपना त्याग पत्र किसको देता है? राष्ट्रपति को, ऑप्शन डी करेक्ट है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, इनमें से किससे हटा, किसको हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है? इनमें से किसको हटाने का जो प्रावधान इस संविधान में नहीं है? उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गवर्नर। राज्यपाल को जो दोस्तों हटाने का प्रावधान संविधान में नहीं है, उल्लिखित नहीं है। ठीक है, गवर्नर। किसको महाभियोग के बिना हटाया जा सकता है? किसको जो है महाभियोग के बिना हटाया जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा किसी राज्य के राज्यपाल को महाभियोग के बिना ही हटाया जा सकता है। ठीक है, किसी राज्य के राज्यपाल को महाभियोग के बिना ही हटाया जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, भारतीय संविधान के अनुसार राज्य का अधिशासी प्रधान कौन होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों राज्यपाल। ठीक है, गवर्नर। भारतीय संविधान के अनुसार राज्य का अधिशासी प्रधान कौन होता है? राज्यपाल होता है, गवर्नर होता है।
राष्ट्रपति किसकी सलाह पर किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं? किसकी सलाह पर जो है राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति जो है राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर की सलाह से, ठीक है, राष्ट्रपति नियुक्त करते हैं। तो ये आप जरूर याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर हमारा नाइन्थ है, राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? दोस्तों राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख होता है राज्यपाल, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राज्यपाल होता है, ठीक है, तो ये आप जरूर याद रखिए। देखिए दोस्तों आपको मैं एक फैक्ट बता दूं, प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होता है, लेकिन एक ही राज्यपाल दो या अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त कर सकता है, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेंथ है, सामान्य रूप से राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो सामान्य रूप से राज्यपाल का कार्यकाल दोस्तों पाँच वर्ष का होता है, ठीक है, पाँच वर्षों का, यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, तो आप याद रखिएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, राज्यपाल राज्य में किसका प्रतिनिधि होता है? राज्यपाल राज्य में किसका प्रतिनिधि होता है? तो राष्ट्रपति का होता है, ठीक है, राष्ट्रपति का। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है हमारा, जम्मू कश्मीर के राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? तो जम्मू कश्मीर के राज्यपाल को नियुक्त करता है भारत का राष्ट्रपति, ठीक है, भारत का राष्ट्रपति जम्मू कश्मीर के राज्यपाल को नियुक्त करता है। अगला प्रश्न है, राज्यपाल पद पर बना रहता है, तो इसका आंसर आपको पता है तो बता सकते हैं दोस्तों। तो राज्यपाल दोस्तों राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर अपने बना रह सकता है, यानी राष्ट्रपति जब तक चाहे तब तक राज्यपाल अपने पद पर बना रह सकता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति शासन में राज्य का प्रमुख शासन संचालन कौन होता है? राष्ट्रपति शासन में राज्य का जो प्रमुख शासन संचालन है दोस्तों वो राज्यपाल करता है, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, राज्य मंत्रिपरिषद का गठन कौन करता है? राज्य मंत्रिपरिषद का गठन कौन करता है? उसका करेक्ट आंसर यदि आपको पता है तो आप बता सकते हैं, राज्यपाल ही करता है, ठीक है। राज्य मंत्रिपरिषद का गठन कौन करता है? राज्यपाल। राज्य के गवर्नर संविधान के अंतर्गत किसके प्रति अपने आचरण के लिए उत्तरदायी होते हैं? उत्तरदायी तो राष्ट्रपति के प्रति, ठीक है। राज्य का जो गवर्नर होता है संविधान के अंतर्गत किसके प्रति अपने आचरण के लिए उत्तरदायी होते हैं? राष्ट्रपति के प्रति। राज्यपाल के पद पर नियुक्ति की न्यूनतम उम्र क्या है? तो राज्यपाल के पद पर नियुक्ति की दोस्तों जो न्यूनतम उम्र है कितनी है? पैंतीस वर्ष, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, याद रखिएगा पैंतीस वर्ष। राज्यपाल को किस प्रकार की शक्ति प्राप्त नहीं है? राज्यपाल को किस प्रकार की शक्ति प्राप्त नहीं, इसका आंसर आप बता सकते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका सैन्य और राजनीतिक शक्ति नहीं प्राप्त है, ठीक है, जबकि विधायी, कार्यपालिक और न्यायिक शक्ति प्राप्त है, ठीक है, तो आप याद रखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, राज्यपाल निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति नहीं करता है? दोस्तों राज्यपाल राज्य के उच्च न्यायालय के सदस्यों की नियुक्ति नहीं करता है, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, राज्यपाल विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने व्यक्तियों को मनोनीत कर सकता है? तो ये कर सकता है दोस्तों एक, ठीक है, राज्यपाल जो विधानसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के एक व्यक्तियों को मनोनीत कर सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भारत के किसी राज्य के राज्यपाल बनने वाली प्रथम महिला कौन थी? दोस्तों भारत के किसी राज्य की राज्यपाल बनने वाली प्रथम महिला थी सरोजनी नायडू, ठीक है, ऑप्शन सी सरोजनी नायडू।
राज्य स्तर पर मंत्रिपरिषद के मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो ये करता है कौन? राज्य स्तर पर मंत्रिपरिषद के मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल, ठीक है? इसका भी करेक्ट आंसर राज्यपाल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य कथन किसका है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी, सरोजनी नायडू, ठीक है? सरोजनी नायडू। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, भारत के किस राज्य में राज्यपाल शासन यानी गवर्नर रूल्स लागू करने का संवैधानिक प्रावधान है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जम्मू कश्मीर, ठीक है? भारत के जो जम्मू कश्मीर में राज्यपाल शासन यानी गवर्नर रूल्स लागू करने का संवैधानिक प्रावधान है, ठीक है? तो ये थे दोस्तों राज्यपाल से रिलेटेड पच्चीस महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe जरूर करें और लास्ट में अपना कमेंट बॉक्स में स्कोर जरूर बताएं अपना, ठीक है? तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।